नमस्कार, आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand और मैं आपके साथ वंदना। बिहार के बाहुबली और मोकामा के पूर्व विधायक अनंत सिंह जेल से बाहर निकले हैं और ऐसे में अब पहला रिएक्शन Chirag Paswan का भी सामने आ गया है। आपको बता दें कि जेल से जैसे ही अनंत सिंह पेरोल पर बाहर आते हैं, उसके बाद तमाम वरिष्ठ नेताओं की प्रतिक्रिया देखने को मिली थी, लेकिन अब तक Chirag Paswan चुप्पी साधे बैठे थे। लेकिन अब Chirag Paswan ने अनंत सिंह पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और साथ-साथ जो विपक्ष है वो अनंत सिंह के जेल से बाहर आने पर जो सवाल उठा रहा है, इसको लेकर भी विपक्षों के जो नेता हैं उनको, तेजस्वी यादव हों या फिर तमाम जो विपक्ष के नेता हैं उनको Chirag Paswan ने घेरने का काम किया। आपको बता दें कि अनंत सिंह पेरोल पर जेल से पंद्रह दिनों के लिए बाहर आए हैं। ऐसे में एक तरफ जहां नीतीश कुमार ने मोकामा के पूर्व विधायक अनंत सिंह की जमकर तारीफ की है, अनंत सिंह और नीतीश कुमार की जो दोस्ती है उसको लेकर भी नीतीश कुमार ने मंच से जो कुछ भी कहा है वो आपको हमने खबरों के माध्यम से बताया। एक बार फिर बता दें कि नीतीश कुमार ने बताया कि वो और अनंत सिंह काफी गहरे दोस्त थे, यहाँ तक यहाँ तक कि अनंत सिंह के जो पिता हैं वो भी नीतीश कुमार को खूब माना करते थे। और अब Chirag Paswan ने कहा है कि अनंत सिंह का बाहर आना ये न्यायिक प्रक्रिया है, न्याय न्यायिक प्रक्रिया पर जो भरोसा नहीं करता है वही अनंत सिंह जब से जेल से बाहर आए हैं उनके ऊपर सवाल उठा रहा है। और ये सवाल उठाने वाले कौन हैं? ये विपक्ष है। विपक्ष लगातार कह रही है कि ललन सिंह को चुनावी माहौल में फायदा दिलाने के लिए अनंत सिंह को बाहर निकाला गया है, क्योंकि अनंत सिंह के जो समर्थक हैं वो अब उनसे मिलेंगे, उनसे बातचीत करेंगे और भले अनंत सिंह खुले मैदान में उतरकर चुनावी प्रचार प्रसार में ना दिखे, लेकिन उनके जो समर्थक है वो अनंत सिंह को इतना प्यार करते हैं कि जैसे ही जेल से अनंत सिंह बाहर आए उनके समर्थकों ने भीड़ लगा दी और ये साफ दर्शा रहा था कि इसका पूरा फायदा ललन सिंह को होने वाला है। आपको बता दें कि मुंगेर में चुनाव है, उसके ठीक पहले अनंत सिंह का बाहर आना राजनीति में जो है वो सरगर्मी राजनीति की बढ़ा चुका है। और इसी बीच अब Chirag Paswan ने कहा है कि जो भी लोग इस पर सवाल उठा रहे हैं उनको जो है कोर्ट पर भरोसा नहीं है, न्यायिक प्रक्रिया जो चलती है उस पर भरोसा नहीं है। और इसी बीच आपको हम बताते हैं कि तेजस्वी यादव सहित जिन जिन विपक्षियों ने इस पर सवाल उठाया, अनंत सिंह के बाहर आने पर विपक्षी दल के नेताओं ने सवाल उठाया, उस पर अब Chirag Paswan का जवाब सामने आया है। Chirag Paswan एनडीए के हाजीपुर से प्रत्याशी हैं। ऐसे में Chirag Paswan ने कहा है कि ये एक न्यायिक प्रक्रिया है, ऐसे में इस पर सवाल नहीं उठाना चाहिए और जो लोग ये सब सवाल उठा रहे हैं उनको कोर्ट पर, पुलिस पर भरोसा नहीं है। बाकी आप इस पर क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.